नमस्कार, आगे बढ़ते हैं और पाठ संख्या एक सौ निन्यानवे, एक सौ निन्यानवे, एक से प्रारंभ किया था एक सौ निन्यानवे, अब हम लोग दो सौ में पहुंच जाएंगे। हमें तो बहुत प्रसन्नता है कि हम आपके लिए परिश्रम कर रहे हैं, शायद आपको भी प्रसन्नता होगी कि आप बहुत कुछ प्राप्त कर रहे होंगे। और हम लोग भावाश्रय फल ही पढ़ रहे हैं। हमने बताया कि अलग अलग लग्नों पे हम आपको बताएंगे। आगे भी पाठ आते जा रहा है, आप लोग वहां भी आगे बढ़ते रहिए। तो आइए सबसे पहले कहते हैं कि सूर्य यदि नवम भाव में स्थित हो जाए। अब यहां चूंकि सूर्य के विषय में ये आखिरी पाठ होगा मेष लग्न के लिए, तो सूर्य के प्रकृति को आप समझिए कि ये अशुभ ग्रह है, लेकिन तात्कालिक रूप से ये शुभ ग्रह है। सूर्य है, क्रूर ग्रह कहते हैं, तेज ग्रह कहते हैं। अब स्थिति देखिए, लग्न से पंचम और पंचम से पंच, क्षमा चाहेंगे, लग्न से नवम और पंचम से पंचम अच्छा है। काल पुरुष के हिसाब से भी पंचम का ही स्वामित्व है, यो भी अच्छा है। अब क्या होता है कि सूर्य से संबंधित फल भी हमको अच्छे मिलेंगे, क्योंकि वो पूर्ण योग, क्षमा चाहेंगे, योग कार्य स्थान में गए हैं। त्रिकोण स्थान को योग कार्य स्थान कहते हैं। अब जैसे अष्टम में हमने कहा था कि सूर्य के कारकत्वों की हानि होगी, नवम में नहीं होगी, उसके कारकत्वों की वृद्धि हो जाएगी। जातक धर्म कर्म में रुचि रखने वाला, आध्यात्मिक। अब चूंकि पिता स्थान भी हम यही मानते हैं, हम दसवें से नहीं देखते। हम आप लोगों को हमेशा बताते रहते हैं कि उत्तर भारत में नवम स्थान से ही पिता का विचार किया जाता है। आप स्वतंत्र हैं, आप दसवें से भी देख सकते हैं। हमको नवें से विशेष रिजल्ट मिल जाता है, इसीलिए हम दसवें नहीं देखते। अब क्यों नहीं देखते, जब ये हम आयु निर्णय में चलेंगे तब हम आपको और क्लियर करेंगे। तो आपने देखा कि यहाँ सूर्य की स्थिति को अच्छा बताया गया, जबकि तीन छह दस ग्यारह में ही अच्छा बताया जाता, लेकिन चूंकि लग्न से नवम और यहाँ से होने के कारण आप समझ सकते हैं कि कितने विद्वान हो सकते हैं, जितनी चाहे स्टडी कर सकते हैं, हायर स्टडी में कोई रुकावट नहीं होगा। क्या ऐसे जातक, अब ये देख लीजिए, धनु राशि भी विषम राशि है, पुरुष राशि है, ऐसे जातक क्या गुरु की राशि में जाने के बाद क्या प्रशासनिक पदाधिकारी नहीं हो सकते? हो सकते हैं। और प्रशासनिक पदाधिकारी होंगे तो क्या ईमानदार होंगे या बेईमान होंगे? आज के लिए बड़ा अच्छा प्रश्न है। तो ऐसे ईमानदार होंगे यदि और कोई दोष न लगे तो।
अब यहां क्या बैठ करके पिता की कुछ हानि करेंगे क्या? अब यहां से यहां दृष्टि जाएगी तो तीसरे स्थान की हानि करेंगे क्या? तो निश्चित रूप से करेंगे। ऐसे जातक को हम खेल कूद में बहुत आगे जाते नहीं देखे, ऐसे जातक कला के क्षेत्र में बहुत आगे चले जाएं ये हमने नहीं देखा, क्योंकि यहां सूर्य की दृष्टि पहुंच रही है। ऐसे जातक मेलोडी सिंगर हो सकते हैं, ये हमने नहीं देखा। तो आप लोगों को हमेशा ध्यान रखना है कि तात्कालिक रूप से शुभ है या नहीं, नैसर्गिक रूप से शुभ है या नहीं, किन स्थानों में स्थित है, वो स्थान क्या है और उनकी दृष्टि कहाँ पहुंच रही है, और इन सबको वो प्रभावित करते हैं, इन सबके फलों के ऊपर प्रभाव डालते हैं। यदि हम ऐसा समझ के चलें तो हमारे लिए आसान हो जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं कि सूर्य यदि दसम स्थान में हो, हम सभी जानते हैं दसम स्थान में सूर्य दिग्बली हो जाते हैं, और यहां से यदि चलें तो पचहत्तर परसेंट उच्च बल भी प्राप्त होगा। तो दसम स्थित सूर्य जब षडबल का आप देखेंगे तो वहां भी ये अच्छा ही होगा, लेकिन किसके घर में है? शनि के घर में है। अब समझिए इस स्थान से छठा गया हुआ है। बड़े विवेकी, बहुत बुद्धिमान होते हैं, बहुत होशियार होते हैं, बहुत चालाक होते हैं, लेकिन कभी कभी वो काम नहीं आता और इस स्थान में बैठने के बाद वो इस स्थान से संबंधित संघर्ष करवाते हैं। मेहनत बहुत करता है जातक, यहाँ परिश्रम बहुत करता है। अब कहेंगे कि यहाँ बैठ के सूर्य चतुर्थ स्थान को देख रहा है तो सुख की वृद्धि हो जाएगी, माता का बहुत सुख मिलेगा, भूमि भवन मकान बहुत होंगे, नहीं, गलत हो जाएगा। ये चतुर्थ को दृष्टि देख दे रहे हैं तो इसका हानि भी करेंगे। अब बात आप लोगों के लिए एक और कर लेते हैं, आज नई बात है, आपको समझ में आएगी। हम लोग हमेशा प्रश्न को सुनने का प्रयास करें कि जातक का प्रश्न क्या आ रहा है। एक तो वो दशा से संबंधित है, दशा में जाकर के हम देखेंगे, लेकिन दशा में जो अंतरदशा नाथ है वो विशेष फलदायी होता है। तो अंतरदशा नाथ यदि सूर्य है और धन की बात हो रही है तो धन स्थान से इसका क्या पोजीशन है ये देखना ना भूलें। तो धन स्थान से एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ अच्छा है तो, और चूंकि दसम स्थान में सूर्य को अच्छा कहा गया है तो परिश्रम से, अपने मेहनत से अपने जीवन को सफल बनाएंगे और अपने ताकत पे भूमि भवन मकान आदि का सुख प्राप्त करेंगे।
क्या धनवान हो सकते हैं? तो कहेंगे जरूर होना चाहिए। तो हमने कहा अब ये माता स्थान को देख रहे हैं तो माता के सुख से दूर हो सकते हैं। ऐसा हम हमेशा कहते हैं कि चलिए गाड़ी नहीं हुआ कोई बात नहीं, लेकिन माता का सुख जरूरी है। संतान को नहीं हो रहा ये परेशानी है। चाहे हम बहुत एजुकेटेड हो जाएं, हमारे पास बहुत धन हो जाए और एक संतान नहीं है तो लगता है सब चीज समाप्त। तो इसीलिए जो अशुभ ग्रहों की दृष्टियां हैं वो सबसे ज्यादा उस स्थान से जो हम सजीव की बात करते हैं उसको विशेष प्रभावित करता है। इस बात को भी आप अनुभव से सीख पाएंगे। आगे बढ़ते हैं। अब सूर्य यदि एकादश में हो, अब देखिए कितनी अच्छी बात है, एकादश में है तो अपने भाव को देख रहे हैं, और हम लोग अशुभ स्थान होने के कारण अशुभ ग्रह हैं तो ये वहां जाके और प्रसन्न हो जाते हैं। तीसरा, ये लाभ स्थान भी है, एकादश स्थान को बढ़ोतरी का स्थान कहते हैं। तो कोई भी ग्रह एकादश में जाए तो उसके सारे कारकत्वों की वृद्धि हो जाएगी। तो ये कितने सूरवीर होंगे। अब कहेंगे कि ये शनि की राशि में चला गया, गलत, कहीं ना कहीं तो जाएगा, सब उसकी अपनी राशि, अपने मित्र की राशि नहीं हो सकती। तो क्या लाभ को बहुत प्रभावित करेंगे? नहीं करेंगे ये, लेकिन बड़े भाई के लिए नुकसान करेंगे, क्योंकि बड़ा भाई यहां से देखते हैं और वो सजीव है। बॉस के साथ पटेगा क्या? कम पटना है, क्योंकि हम खुद ही अपना बॉस हो जाते हैं। हम हम हमारा पंचम दृष्टि है, हम तो अपने बॉस को बेवकूफ समझेंगे, क्योंकि हम स्वयं इतने बुद्धिमान हो जाते हैं, तो कैसे बॉस के साथ पटेगा। तो ये इसके दोष भी आएंगे। गुण इन सारे आप ग्रहण करने का प्रयास करेंगे तो दोष को भी ग्रहण करने का प्रयास करना चाहिए कि क्या यहां बैठ करके सारे अच्छे ही फल कर देंगे, सूर्य कोई हानि नहीं करेगा क्या? तो क्या हानि करेगा इसको ढूंढना है आपको, और तब ढूंढने में सक्षम होंगे जब सूर्य कैसा ग्रह है, सूर्य कहाँ का स्वामी बन पाया, लग्नेश के साथ रिलेशन क्या है, जहां स्थित है उस स्थान में जाकर के पुष्पित हुए, आनंद में रहे तो फल अच्छा करेंगे। तो एकादश स्थान में जाकर के इसलिए तो पंचम को भी अच्छा करना। अब कहेंगे कि पंचम से बुद्धि विवेक सब चीज को तेज करेगा, लेकिन संतान संबंधित प्रॉब्लम दे सकता है। और हम ऐसा देखे हैं कि पहले संतान का क्षय होता ही होता है।
आगे आप लोग भी अपने अभ्यास में देखिएगा, क्योंकि अब हमने आपके अंदर भी इतने सामर्थ्य दे दिए कि आप अब किसी भी पुस्तक को पढ़ करके समझ सकते हैं, और हम भी यदि कहीं गलत होंगे तो हमको भी काटने का सामर्थ्य अब आपके अंदर होगा। आइए, यदि सूर्य द्वादश चला जाए, अच्छा नहीं कहेंगे, सरकार संबंधी परेशानी होगी तो परेशान हो जाएंगे, स्वयं का बुद्धि विवेक बुद्धि विवेक काम नहीं करेगा, अपने से आठवां चला गया, जड़ बुद्धि हो सकते हैं। अब यहां से ये दृष्टि छठे के ऊपर है, ठीक है, अपने ताकत से अपने शत्रु का दमन कर लेंगे, लेकिन बुद्धि विवेक के अनुसार ये अच्छा नहीं है। लग्न के लिए ये बारहवां जाना ये भी अच्छा नहीं है, तो इसीलिए द्वादश सूर्य को अच्छा नहीं कहा गया है। मामा के फैमिली को हानि, मामा को हानि पहुंचा सकते हैं। यहां से मां यहां और एक दो तीन यहां से मामा की बात होती है, तो उनको भी नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो हम लोग बारह के बारह भावों में सूर्य को रख करके समझ गए। अब पहले सूर्य को समझिए जिसके विषय में बात हो रही है। अब मेष लग्न में सूर्य पंचमेश होता है, ये जानना आपके लिए जरूरी है। काल पुरुष के अनुसार पंचम का स्वामी होता है, ये जानना जरूरी है। शुभ एक अशुभ ग्रह है, ये जानना जरूरी है। सूर्य के मित्र गुरु चंद्र मंगल हैं, ये जानना जरूरी है। सूर्य के शत्रु शुक्र शनि हैं, ये जानना जरूर है जरूरी है। बुध के साथ सूर्य का समव्यवहार है, ये जानना जरूरी। अब इन सारी बातों को जान करके और तब वो तात्कालिक रूप से कहाँ स्थित है और फिर कहाँ देख रहा है, अभी तो इतना ही बताएंगे। युति युति योग फल आगे, जब इतने को हम समझ जाएंगे तब देखिए आपके पास कैसे आप कुछ बोलेंगे तो आपको रिजल्ट मिलेगा। उम्मीद करते हैं कि पाठ समझ में आता होगा। आज इतना ही कहेंगे, कोई परेशानी हो तो फोन कीजिए। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।